ये क्वेश्चन है y is equal to x under root a plus x over a minus x. अब हमने इसका derivative फाइंड करना है, सारे का derivative फाइंड करना है सूटेबल सब्सटीट्यूशन लगाकर। उन्होंने खुद क्वेश्चन में कहा हुआ है कि सूटेबल सब्सटीट्यूशन में लगाकर आप derivative फाइंड करें। तो सूटेबल सब्सटीट्यूशन का मतलब है कि हम अपनी मर्ज़ी से इस अंदर वाले की जगह पर कुछ भी, ये जो अंडर रूट के अंदर है इसकी जगह पे अपनी मर्ज़ी से, जिस तरह मैंने यहाँ पे you substitute किया है, लेट किया है कि ये सारा यू के इक्वल है, इसी तरह हम यहाँ पे टी के इक्वल भी रख सकते थे, तो हमने, मैंने यहाँ पे यू लिखा है। इस बाहर वाले एक्स का मतलब है कि इस एक्स का अगर स्क्वायर लें तो ये अंडर रूट से कैंसिल हो जाएगा ना, और इसलिए बाहर आ गया, इसका स्क्वायर था तो अंदर स्क्वायर ले लिया और अंदर ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई करवा दिया, तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये मतलब नीचे वाले के साथ मल्टीप्लाई नहीं करवाना, ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई करवाना, क्योंकि ये ऊपर लिखा हुआ है। तो अंदर वाले के साथ जब मल्टीप्लाई किया तो a x square plus x की थ्री ओवर ए माइनस एक्स। अब इस सारे की जगह पे मैंने लेट किया है यू को इसके इक्वल रखा है a x square plus x की थ्री, ये इस तरह, मतलब अब इस सारे की जगह पे यू को सब्सटीट्यूट किया। अब विद इसका derivative फाइंड करते हैं, यहाँ से हमें dy की वैल्यू मिलेगी और इसका जब विद रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे derivative तो यहाँ से हमें dx की वैल्यू मिलेगी। तो हम दोनों का अलहदा अलहदा सब्सटीट्यूट करेंगे, derivative फाइंड करेंगे, फिर उसके बाद चेन रूल लगा के हमें dy over dx की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि डी यू और डी यू डी यू के साथ कैंसिल हो जाएगा ना चेन रूल के ज़रिए, बाकी dy over d x आ जाएगा हमारे पास। अब शुरू करते हैं इसका derivative. Y is equal to under root u, दोनों साइडों पे derivative अप्लाई कर दिया, d over d u, d over d u y इस साइड पे भी और d over d u under root u इस साइड पे भी। अंडर रूट यू का मतलब है d over d u, under root u का मतलब है कि यू की पावर वन बाय टू, मतलब यू की पावर वन बाय टू है तो वन बाय टू शुरू में ले आएंगे, यू की power minus one by two आ गया। माइनस वन बाय टू का मतलब है कि यू वन से नीचे है अंडर, मतलब ये इस आ, मतलब ये जो है ना बट्टे से नीचे आ रहा है इसका जवाब। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया इसका जवाब। और अब इसका derivative फाइंड करते हैं। इसका derivative हम देखते हैं कि किस तरह फाइंड होता है।
ये u है, डिफ्रेंशिएट हमने करना है विद रिस्पेक्ट टू x, क्योंकि अगर, अ, इसको भी विद रिस्पेक्ट टू u करेंगे तो डी यू ऊपर भी आ जाएगा और डी यू नीचे भी आ जाएगा, और इसके वेरिएबल भी x की फॉर्म में है। तो वेरिएबल इस, उम, इस वाले फंक्शन को देखते हुए हम, अ, जो यहाँ पे ये x की फॉर्म में आया हुआ तो हम विद रिस्पेक्ट टू x करेंगे ना derivative इसका। तो हमने डिफ्रेंशिएट को दोनों तरह से, दोनों तरफ से अप्लाई कर दिया, इस साइड पे भी और इस साइड पे भी, मतलब। तो इसका derivative फाइंड करने के लिए क्वोशेंट रूल अप्लाई करना होता है। इसको क्वोशेंट रूल, क्वोशेंट रूल का मतलब है कि जी ऑफ एक्स का स्क्वायर, ये ऊपर वाले को हम कहते हैं एफ ऑफ एक्स और नीचे वाले को, बट्टे के नीचे वाले को कहते हैं जी ऑफ एक्स। तो अब जी ऑफ एक्स का, जी ऑफ एक्स का square, g of x as it is, derivative of f of x, f of x minus f of x minus के बाद एफ ऑफ एक्स और derivative of g of x, ये वाला फार्मूला लगा के हमने इसका derivative फाइंड करना है। तो ये नीचे वाला g of x, g of x as it is, derivative के बाद फिर f of x minus f of x, derivative of g of x. ये derivative जिनके पहले लगा हुआ है इनका हम derivative फाइंड करेंगे और इसके साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे। तो इसका derivative फाइंड करते हैं, ए एक्स की पावर टू है तो इसका मतलब है, इसका मतलब है कि हम टू ए कांस्टेंट तो वैसे रहेगा, इसकी पावर में से कम करेंगे एक्स की पावर में से तो टू ए एक्स आएगा। टू ए एक्स आया, एक्स की थ्री जो है इसकी पावर कम करेंगे तो थ्री एक्स की टू आएगा। ये derivative है, इस माइनस कांस्टेंट का तो ज़ीरो हो जाता है और माइनस एक्स का derivative, माइनस एक्स का derivative माइनस वन आएगा। ए का derivative ज़ीरो, ए का derivative आएगा ज़ीरो। तो यहाँ पे मैंने अब इसके साथ और इस, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करवा दिया है। ये देखें ए को टू ए एक्स के साथ टू ए की टू एक्स, फिर ए को थ्री ए एक्स स्क्वायर के साथ three a x square minus plus minus minus two a x square, फिर इसके साथ थ्री एक्स की टू माइनस का, और इनको भी आपस में ये अगर माइनस को इस पहले वाले माइनस के साथ, ये देखें इस माइनस को इसके साथ मल्टीप्लाई करवाने की बजाय मैंने इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये सारा अंदर अप्लाई हो जाएगा प्लस। तो a x square plus a plus x की थ्री, इस तरह अंदर अप्लाई करने से ये प्लस हो गया। आप देखते हैं कि कुछ इसमें से मतलब प्लस माइनस कर सकते हैं तो प्लस माइनस कर देना। टू ए स्क्वायर एक्स और ये थ्री ए एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे ये एक्स ए एक्स स्क्वायर है और ये टू एक्स मतलब four a x square plus का है और two a x square minus का है, तो प्लस, प्लस का टू एक्स बचेगा ना, बाकी माइनस का टू एक्स की थ्री, ये प्लस का एक्स की थ्री है और ये माइनस का थ्री एक्स की थ्री है, तो माइनस में से बचा माइनस का टू एक्स की थ्री, नीचे वाला तो एज इट इज़ आएगा। और इनमें से, इन सब में से हम कुछ कॉमन ले सकते हैं। देखें इसके साथ x है, सिर्फ a नहीं है, टू एक्स की थ्री है, ये इसके साथ भी टू है, इसके साथ भी x भी है और टू भी है, तो मैंने टू एक्स को कॉमन ले लिया है। ए, ए स्क्वायर इसमें से बचेगा, x बाहर आ गया, इसमें से ए एक्स, इसमें एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर, नीचे वाला एज इट इज़ रहेगा। चेन रूल की मदद से अब हम derivative फाइंड करते हैं इसका। चेन रूल यहाँ पे अप्लाई किया। चेन रूल का मतलब है कि, अ, d y over d x हमें मिलना चाहिए चेन रूल की मदद से। तो हमने d y over d u और ये d u over d x, तो हमें यही मिलेगा। चेन रूल भी यही था। तो पीछे हमने d y over d u की जो वैल्यू फाइंड की थी one over two under root u, u की जगह पे फिर दोबारा हम ये वैल्यू पुट करेंगे और फिर इनके साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे। D u over d x की वैल्यू ये आई थी पीछे, अभी हमने निकाली है, और यू की जगह पे ये पुट किया, a x square plus x की थ्री, ये वाला टू तो इस टू से कैंसिल हो गया, और अब इनको मल्टीप्लाई करवाना है इस तरह। इसका मतलब है कि ये जो under root a minus x है ये ऊपर चला जाएगा, और ये जब ऊपर चला जाएगा या ये ऊपर ना भी चला जाए तो ये देखें one over under root x जो ऊपर वाला है ए प्लस एक्स, इसको अभी हमने ऊपर मल्टीप्लाई नहीं किया, इसको और इसको पहले हमने सॉल्व किया है। इसको सॉल्व करने के लिए ये, ये मतलब नीचे है और इसके साथ जाके ये मल्टीप्लाई हो गया है ए माइनस एक्स इधर, इसका मतलब है कि इसकी पावर टू थी तो माइनस वन बाय टू हो गया, ये नीचे है तो माइनस वन बाय टू जब किया तो two two the four, four minus one over two, three by two आया। ये बेस सेम है तो पावरें ऐड होंगी क्योंकि ये नीचे था, इसके नीचे under root a minus x, तो ये जब ऊपर गया तो इसकी power minus one by two, minus one by two और टू को प्लस किया तो थ्री बाय टू आया। और इसके साथ सारे के साथ एलसीएम लेके हम, अ, दोनों को फाइंड करेंगे। एलसीएम लिया हमने, ये देखें जब मतलब ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, ये वाला इसके साथ आके मल्टीप्लाई हो गया, और ये वाला तो इसके बराबर में लिखा हुआ है तो इसलिए इसको बराबर लिख दिया, और ऊपर वाला इस वन के साथ मल्टीप्लाई हो गया तो ये इसका आंसर है। ये सारा सोल्व करने से जवाब आ गया। Thank you.